हेलो फ्रेंड्स, Chanakya Academy में आप सबका स्वागत है। pm Yashasvi Yojana, ठीक है, आप सबने इसके बारे में सुना होगा, प्रधानमंत्री यशस्वी योजना, ठीक है। ये कक्षा 9वीं और कक्षा 11वीं के बच्चों के लिए है। किस तरह, और इसमें जो है 9वीं के बच्चों को जो पास करेंगे एग्ज़ाम को, उनको जो है 75,000 रुपये मिलेगा, ठीक है, प्रतिवर्ष 2 साल तक मिलेगा। उसी तरह जो बच्चे जो है जो 11वीं के लिए जो एग्ज़ाम दिलाएंगे 11वीं के विद्यार्थियों को, उनको 1,25,000 रुपये छात्रवृत्ति मिलेगा और 2 साल तक मिलेगा साथियों। देखिए, तो इसमें एलिजिबल कौन हो जाएंगे, तो 8वीं के बच्चे इसको दिलाएंगे जो अभी 9वीं में जाएंगे, और 10वीं के बच्चे दिलाएंगे जो अभी 11वीं में जाएंगे। विस्तार से चर्चा करेंगे साथियों, किस तरह का जो है सिलेबस होगा, किस तरह आपको जो है Exam Pattern होगा, किस तरह का सिलेबस, किस तरह का Exam Pattern होगा, कैसे तैयारी करना है, एक एक चीज़ पर विस्तार से बात करेंगे। वीडियो में बने रहिए, आगे पूरा जानकारी मिलेगा आपको। देखिए फ्रेंड्स, मैं जो है डायरेक्ट यहाँ आ गया हूँ आपका। देखिए, प्रधानमंत्री, ये राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी है जो इसका क्या लेगा, एग्जाम कंडक्ट कराएगा। एक एक चीज़ देखेंगे साथियों पूरे विस्तार से। देखिए आपका क्या है, देखिए राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी जो है एग्जाम लेगा आप लोगों का, ठीक है, pm Yashasvi Yojana, ठीक है फ्रेंड्स। एक एक चीज़ को विस्तार से देखेंगे, किस तरह का एग्जाम होगा, क्या होगा, एक एक चीज़ को जो है पूरे विस्तार से देखेंगे, किस तरह का Exam Pattern होगा, एक एक चीज़ पर देखिए बात करेंगे। परीक्षा की पद्धति, योजना, समय सारणी, हर एक एक चीज़ पर बात करेंगे। वीडियो में बने रहिए। देखिए फ्रेंड्स, महत्वपूर्ण डेट है, इसको सबसे पहले देख लेते हैं। तो ये जो फॉर्म है आपका 10/7/2023 से स्टार्ट हो गया है और इसका लास्ट डेट कब है, सॉरी 11/7 से स्टार्ट हुआ है और 10 अगस्त को इसका लास्ट डेट है। तो आप जल्द से जल्द इसको भरवा लीजिए अपने नज़दीकी चॉइस सेंटर से। किनको भरवाना है तो देखिए फ्रेंड्स, आपका 11/7 से 10/8 तक, 10 अगस्त तक इसका लास्ट डेट है। उसके बाद आगे देखिए 12 से 16 अगस्त तक, 12 से 16 अगस्त तक आप अगर करेक्शन कराना चाहते हैं तो उसको करवा सकते हैं। आगे देखिए परीक्षा शुल्क, तो अभ्यर्थियों को कोई परीक्षा शुल्क नहीं लगेगा। परीक्षा शुल्क बिल्कुल जीरो है, शून्य है, 1 रुपये नहीं देना है आपको। आगे देखिए प्रवेश पत्र का प्रदर्शन, तो प्रवेश पत्र कहाँ मिलेगा, तो NTA के वेबसाइट में आपको के माध्यम से आपको जो है आपका प्रवेश पत्र मिल जाएगा। और परीक्षा की तिथि कब है, तो ये है आपका 29 सितंबर। 29 सितंबर मीन्स अभी लगभग 2 महीने का समय है साथियों, अच्छे से तैयारी करिए। 29 सितंबर 2023 तक आपका एग्जाम होगा, ठीक है फ्रेंड्स। कैसे होगा, तो OMR sheet के माध्यम से, पेन पेपर के माध्यम से आप करेंगे। बात करेंगे साथियों, एक एक चीज़ में बात करेंगे, किस तरह का Exam Pattern होगा, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे, एक एक चीज़ पर बात करेंगे। आगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न में 4 ऑप्शन रहेंगे और उसमें आपको टिक लगाना है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखिए आपका जो अवधि है परीक्षा का समय वो 150 मिनट होगा। 100 प्रश्न रहेंगे, 150 मिनट। ठीक है, 100 प्रश्न 150 मिनट, मतलब प्रत्येक प्रश्न के लिए आपके पास 1.5 मिनट रहेंगे। 100 प्रश्न और 150 मिनट। आगे देखते हैं, देखिए फ्रेंड्स, आपका जो परीक्षा का समय और परीक्षा केंद्र, इसका जानकारी आपके प्रवेश पत्र में आपको दर्शाया जाएगा। ठीक है, और वो कहाँ मिलेगा तो NTA के साइड में आपको मिल जाएगा। इसके लिए आपको अपने नज़दीकी चॉइस सेंटर से कनेक्ट रहना है। साथ ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जैसे प्रवेश पत्र आएगा मैं आप फिर से वीडियो लाऊंगा, आपको पूरी जानकारी आपको देते रहूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको जानकारी मिलता रहेगा। आगे देखते हैं साथियों, आवश्यक दस्तावेज, क्या क्या आवश्यक दस्तावेज लगेगा उसको भी देख लीजिए। स्कैन की गई तस्वीर, ठीक है, उसी तरह से आगे आपका लगेगा, देखिए प्रमाण पत्र लगेगा, श्रेणी प्रमाण पत्र, ठीक है, और क्या लगेगा, आय प्रमाण पत्र लगेगा, ठीक है ना। और अगर कोई दिव्यांग है बच्चे तो उसको दिव्यांगता प्रमाण पत्र भी लगेगा। आगे देखते हैं, देखिए फ्रेंड्स, मैं स्टार्टिंग में ही बताया था कि एग्जाम आपका कैसे होगा, पेन पेपर मोड में होगा। ठीक है, 4 ऑप्शन रहेंगे, आपको अपने पेन से जो है उसको टिक करना है, OMR sheet के माध्यम से होगा। आगे देखिए परीक्षा का योजना, ठीक है, बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और किस तरह के रहेंगे तो देखिए गणित के जो है 30 प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न 1 नंबर का होगा तो आपका 30 नंबर का, 30 प्रश्न 30 नंबर के, ठीक है, कितने, 30 प्रश्न 30 नंबर के, एक एक नंबर का होगा पेपर जो है। उसी तरह देखते हैं विज्ञान का, तो विज्ञान का आपका 25 प्रश्न रहेंगे 25 नंबर के। उस तरह सामाजिक विज्ञान का 25 प्रश्न 25 नंबर के। और उस तरह सामान्य अभियंता जो जनरल नॉलेज वाला क्वेश्चन है, ये चौथा सेक्शन है जनरल नॉलेज का, ठीक है, 20 प्रश्न और 20 अंक का रहेगा। तो आपका 4 भाग रहेगा, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और सामान्य ज्ञान। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरह का जो है आपका Exam Pattern रहेगा। कहाँ से पढ़ना है उसके लिए भी मैं आगे बताऊंगा आपको, वीडियो में बने रहिए। देखिए फ्रेंड्स, आपका प्रश्नों के प्रकार, तो 4 विकल्पों के साथ बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और केवल एक सही होगा। और क्या है देखिए, यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है साथियों, कोई नकारात्मक अंक नहीं होगा। ठीक है, माइनस मार्किंग नहीं है। आपका अगर प्रश्न गलत भी होता है तो आपका नंबर नहीं काटा जाएगा। ठीक है, तो ये है आपका कोई नकारात्मक अंक नहीं है। और पेपर आपका 150 मिनट का होगा, 2.5 घंटे का पेपर होगा साथियों। 100 प्रश्न, और देखिए यहाँ पर कितने प्रश्न है, 100 प्रश्न हैं और 150 मिनट। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं फ्रेंड्स, देखिए परीक्षा की तिथि मैं स्टार्टिंग में भी बताया था, फिर यहाँ रिपीट कर रहा हूँ, 29/9/2023 को आपका एग्जाम होगा, ठीक है। आगे परीक्षा की पद्धति तो पेन पेपर मोड में होगा, 2.5 घंटे का पेपर होगा और आपको परीक्षा केंद्र में, ठीक है फ्रेंड्स, परीक्षा केंद्र में 30 मिनट पहले उपस्थित होना है, ठीक है। आगे देखिए जो आपका पासिंग मार्क है, ठीक है, पासिंग नंबर कितना होना चाहिए आपका, 35% होना चाहिए, ठीक है। मतलब देखिए 100 नंबर का है पेपर तो 35 नंबर लाना पड़ेगा आपको पास होने के लिए, ठीक है। और एक मजे की बात बता रहा हूं मैं, पिछला बार जो एग्जाम हुआ था प्रधानमंत्री यशस्वी योजना, इसमें आपका 45 नंबर तक के बच्चे का सिलेक्शन हुआ था, 45 नंबर वाले का। लेकिन इस बार क्या है, इस बार बहुत सारे कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं तो इस बार थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा नंबर। ये मैं बता रहा हूं आप लोगों को 65 से 70 तक जा सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। कहाँ तक जा सकता है, 65 से 70 तक, ठीक है। तो ये जा सकता है आपका 65 से 70 तक के जो बच्चों लाएंगे नंबर उनका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है, वो सेफ रहेंगे। और 35% 35 नंबर इसका पासिंग है, ठीक है फ्रेंड्स। आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाना है, लेकिन इसमें सेफ कौन रहेंगे, तो 65 से 70 नंबर वाले बच्चे सेफ रहेंगे। आगे देखिए प्रश्न पत्र का माध्यम आपका हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में होगा, ठीक है फ्रेंड्स, हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में। आपको हिंदी में दिलाना है तो हिंदी में दिलाइए, अंग्रेजी में दिलाना है तो आप अंग्रेजी में भी दिला सकते हैं। आगे देखते हैं ठीक है फ्रेंड्स, आगे परीक्षा का पाठ्यक्रम, ठीक है, परीक्षा का पाठ्यक्रम कहाँ से आएगा परीक्षा, तो 9वीं में जो प्रवेश लेंगे, अभी जो 9वीं पढ़ेंगे वही दिलाएंगे ना भाई, 9वीं में जो अभी प्रवेश लेंगे वही दिलाएंगे। तो उनका जो 8वीं में जो NCERT है, ठीक है, उनका जो पाठ्यक्रम है वो आएगा। आपने 8वीं में जो NCERT का जो सिलेबस पढ़ा है वही आएगा। क्या क्या आएगा, तो मैं अभी बताया थोड़ी देर पहले, मैथ्स आएगा और आपका क्या आएगा, साइंस आएगा, और आपका सोशल साइंस मीन्स गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, और क्या आएगा, जीके, जनरल नॉलेज। तो कुछ इस तरह का आपका सिलेबस रहेगा। देखिए 9वीं वालों के लिए 8वीं का NCERT और 11वीं वालों के लिए 10वीं का NCERT, ये इसका पाठ्यक्रम है। आगे देखते हैं, आगे देखिए फ्रेंड्स, आगे जो है देखिए आपका जो है यहाँ पर कुछ कुछ कंडीशन है। देखिए जो बच्चा है वो 8वीं और 10वीं उत्तीर्ण होना चाहिए। देखिए जो 9वीं के लिए दिलाएंगे वो 8वीं उत्तीर्ण होना चाहिए और जो 11वीं के लिए दिलाएंगे वो 10वीं उत्तीर्ण होना चाहिए। आगे दिया है जो माता पिता हैं, अभिभावक, उनका आय 2.5 लाख रुपए से कम होना चाहिए, ठीक है, 2.5 लाख रुपए प्रति वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। और आगे एज का जो है लिमिट दिया हुआ है, एज का देखिए जो 9वीं के लिए जो एग्जाम दिलाएंगे बच्चे उनका एज क्या होना चाहिए, तो आपका 2007 से 2011 के बीच होना चाहिए, ठीक है, 1/4/2007 से 31/3/2011।
ठीक है, 2007 से 2011 के बीच होना चाहिए। और जो 11वीं के लिए जो एग्ज़ाम दिलाएंगे उनका एज होना चाहिए आपका 2005 से 2009 के बीच उनका एज होना चाहिए, वही इसमें एलिजिबल होंगे। अगर इससे ऊपर नीचे होता है एज तो आप ये एग्ज़ाम नहीं दिला पाएंगे। आगे देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आगे एग्ज़ाम सेंटर के बारे में दिया है। देखिए अलग अलग राज्य में अलग अलग जगह पर क्या होगा, आपका एग्ज़ाम सेंटर होगा, पूरा दिया है साथियों। मैं इसका PDF डाल दूंगा टेलीग्राम में, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है, टेलीग्राम में मैं डाल दूंगा, आप उसको देख सकते हैं कि आपके राज्य का एग्ज़ाम सेंटर कहाँ होगा। देखिए हम छत्तीसगढ़ वाले हैं तो मैं छत्तीसगढ़ का ही डायरेक्ट दिखा रहा हूँ आप लोगों को। देखिए यहाँ पर, ये देखिए छत्तीसगढ़ का यहाँ पर एग्जाम सेंटर है, बालोद जिला में है, बलौदा बाजार में है। ठीक है, उस तरह बलरामपुर, बस्तर, बेमेतरा, बीजापुर, बिलासपुर, दंतेवाड़ा, धमतरी, दुर्ग, गरियाबंद, आपका इधर जो है गौराहा, पिंडरा मरवाही, चांपा, जसपुर, कांकेर, कोंडागांव, कवर्धा। देखिए सभी जो है ना, सभी जिला में जो है आपको एग्जाम सेंटर देखने को मिल रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका एग्ज़ाम आप ही के ज़िला में होगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, अब आगे आप तैयारी कैसे करना है, किस बुक से पढ़ना है, तो ये जो है ये गवर्नमेंट का ये जो है आपका राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी, ठीक है, श्रेष्ठा का सिलेबस जो है इसमें अप्लाई होगा। ठीक है, तो pm Yashasvi Yojana entrance exam के लिए आपका एक बुक है। ठीक है, इस बुक का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से इसको ऑर्डर कर सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही बेहतरीन बुक है साथियों, और इससे जो है आप बहुत ही ईजिली जो है अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। ठीक है, इससे आपको हेल्प होगा तैयारी में pm Yashasvi Yojana के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये बुक आप डाउनलोड कर लीजिए और अच्छे से पढ़ाई करिए। ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स, आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और आपको pm Yashasvi Yojana से संबंधित कोई भी डाउट होता है, कोई भी डाउट, तो बिल्कुल आप बेझिझक कमेंट करें, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देंगे। मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, मैं कुछ कुछ जानकारी उसमें आपको इससे संबंधित जो है मैं देता रहूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।